ये रिष्टा क्या कहलाता है में एक हाइस्टेक ड्रामा सामने आता है जिसमें रूही एक दुरघटना के बाद अभी भी हिल गई है एक बच्चे का एक मात्र स्वामित्व दावा करती है जिसका अभीरा के साथ सहपालन करने का इरादा था यह घटनाक्रम एक अशांत अवधी के बाद होता है जब अभीरा ने अपना बच्चा खो दिया था और रूही के बच्चे को गुप्त रूप से अभीरा और अर्मान को पालने के लिए दे दिया गया था अभीरा जो अब सहपालन करने के लिए उत्सुख है रूही के इनकार और यह घोशना करने से स्तब्ध है कि बच्चा केवल उसका है जिसके कारण उसे यह कबूल करना पड़ता है कि अभीरा का अपना बच्चा जीवित नहीं बचा रोहित सिती के लिए अपराध बोच से दब जाता है लेकिन विद्या उसे आश्वस्त करती है तनाव अभीरा अर्मान और रोहित को गहराई से प्रभावित करता है क्योंकि दर्शक यह अनुमान लगाते हैं कि रूही के भावनात्मक संघर्ष के बीच अभीरा और अर्मान बच्चे को एक स्थिर परवरिश दे पाएंगे या नहीं